namaskar doston, मेरा नाम गजेंद्र है। दोस्तों आज का जो video बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज के video में मैं आपको बताऊंगा Kurti को लूज कैसे करते हैं। दोस्तों कई बार ऐसा होता है पुरानी Kurti रखी रहती है और रखी रखी टाइट हो जाती है, जिसके कारण हम पहन नहीं पाते। तो आज की video में आपको प्रॉपर अल्ट्रेशन करके बताऊंगा कि हम Kurti को कैसे लूज करते हैं। दोस्तों बहुत बारीकी से video बनाए, छोटा सा video है, पूरा देखोगे तो आप बहुत सिंपल तरीके से Kurti लूज करना सीख जाओगे। यदि video आपको हमारी पसंद आती है तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि इसी तरह की video मैं मेरे चैनल पर बनाकर डालता रहता हूं। आप समय को वेस्ट नहीं करते हुए चलिए Kurti लूज करना सीख लेते हैं। देखें दोस्तों, मेरे पास में एक Kurti है, ठीक है, इसको मैंने उल्टा कर लिया है और ये जो चाक होते हैं यहाँ से इसके, जहाँ पे हम हिप की सिलाई लगाते हैं, यहाँ से मैंने इसे खोल लिया है। मैं आपको बाद में बताऊँगा मैंने इसे यहाँ से क्यों खोला है, ठीक है। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये देखिए यहाँ से जो बाजू वाला जोड़ है इसका, इनको दोनों तरफ से हम खोल लेंगे इस तरीके से, ये देखें। तो दोस्तों देखिए दोनों तरफ से मैंने इस तरीके से खोल दिया है इन्हें, ठीक है। और ये जो Kurti है दोस्तों, इसे मैं दो इंच खुला करूंगा, यानी कि दो इंच लूज करूंगा, एक इंच इस तरफ से और एक इंच इस तरफ से। अब करना किस तरीके से, ये देखें पहले वाली जो सिलाई लगी हुई है आपकी यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पे लगी हुई है, ठीक है। मैं निशान लगा देता हूँ पहले वाली सिलाई पे ताकि आपको ईजिली नज़र आ जाए सिलाई इस तरीके से, ठीक है। अभी टोटल दो इंच लूज करना है, तो करना क्या, इसको सिर्फ आधा इंच में आपको निशान लगाना है। आधा इंच इस तरफ से करेंगे और डबल में दोस्तों देखें आधा और आधा हो जाएगा एक इंच, और एक इंच उधर से टोटल दो इंच बन जाएगा इस तरीके से, ठीक है। और एक कमर का निशान है, यहाँ पे भी आपको आधा इंच में निशान लगाना है, ठीक है। अब इन दोनों निशानों को इस तरीके से मिलाना है। ये देखिए दोस्तों, दोस्तों आप आइडिया से भी कर सकते हो इसको, आधा इंच नापने की कोई आवश्यकता नहीं है, इस तरीके से, ठीक है। अभी यहाँ से मैंने इसे खुला क्यों किया है, कई बार ऐसा होता है कि जो कुर्ता जो लूज करना होता है वो सीने और कमर से करना होता है, हिप से नहीं करना होता। यदि सीने और कमर से करना है, हिप से नहीं करना, तो क्या करना है, ये वाला जो निशान है ये आपको हल्का हल्का नीचे लेके आना है और पहले वाली सिलाई में मिला देना है। लेकिन आपको यहाँ से भी लूज करना है तो इसे खोलना पड़ेगा और इसके आधे इंच की दूरी पर निशान लगाना पड़ेगा इस तरीके से, ये देखें। तो इसे मैं साइडों से भी लूज कर रहा हूँ। तो ये देखें दोस्तों, यहाँ पर मैं निशान लगा दिया, ठीक है। टोटल एक इंच हो गया ये इस तरीके से। अब जो मैं सिलाई लगाऊंगा इस वाले निशान पर लगाऊंगा, सेम निशान मैं इस तरफ लगाऊंगा आधे इंच की दूरी पर। तो फिटिंग के निशान मैंने इसके अंदर लगा दिए। अब जो सिलाई लगाऊंगा मैं इन निशानों पर लगाऊंगा और पहले लग रही थी इसके ऊपर, ठीक है। अभी आते हैं हम बाजू के ऊपर, ठीक है दोस्तों। अगर आपको बाजू की गोलाई आगे से लूज नहीं करनी तो क्या करना है, सिलाई यहीं से स्टार्ट करनी है इस तरीके से और उसको धीरे धीरे लेके जाना है और इस तरफ आधे इंच की दूरी पर निकाल देना है, ठीक है। यदि बाजू मोरी भी लूज करनी है तो आपको आधे इंच की दूरी पर सिलाई लगानी है इस तरीके से, जो मैं निशान लगा रहा हूँ इस तरीके से निशान लगाना है और सेम आपको इस तरफ करना है, ये देखें आधे इंच की दूरी पर निशान लगाना है और ऐसे सिलाई लगानी है। ये देखिए दोस्तों, तो दोस्तों निशान मैंने इसके अंदर लगा दिए हैं। अब इन निशानों पर मैं लगाऊंगा सिलाई। देखिए दोस्तों, सिलाई है मैंने इस तरफ भी लगा ली है और इस तरफ भी लगा ली है। अभी क्या करना है, जो पहले वाली सिलाई थी ये देखें, इसको इस तरीके से खोलना है सुई की सहायता से, ऐसे किया इस तरीके से, ये देखें इस तरीके से। और सेम इसी वाले तरीके से आपको बाजू भी खोलनी है और जिस तरीके से मैंने ये सिलाई खोली है सेम इस तरीके से आपको इस तरह की भी खोलनी है। दोस्तों मैंने दोनों तरफ से सिलाइयाँ खोल ली है। अभी क्या करना है देखें, इसको इस तरीके से, ये देखें ये हल्की सी रह गई है, इसको मैं कैंची से अलग कर लेता हूँ। हम्म, ये देखें इस तरीके से अभी इसके बराबर हो गया है। अब यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे, जैसे इधर सिलाई लगाएंगे ऐसे इधर सिलाई लगाएंगे। ये सिलाई मैं आपको मशीन पर लगा के दिखाता हूँ। और उसके बाद क्या करेंगे, ये देखें ये साइडों से चाक है, इसके चाक कैसे फोल्ड करेंगे मैं आपको समझा देता हूँ थोड़ा सा। ये देखिए मैंने पूरे नहीं खोले, यहाँ से इस कपड़े को इस तरीके से हल्का हल्का वापस से मत यानी कि कम करते हुए जाना है और इस तरीके से, और जितना ऊपर से फोल्ड है इतना इस तरीके से फोल्ड करना है। तो ये दोनों चीज़ें मैं आपको मशीन पे करके दिखाता हूँ। इस तरीके से देखें, आपको बाजू नीचे रखनी है और Kurti है उसे ऊपर रखना है। ये वाला जो मार्जिन है दोस्तों बाजू का, ये आपको बैक साइड की तरफ फोल्ड करना है इस तरीके से। ये देखें, मैं आपको एक बार थोड़ा डीपली समझा देता हूँ। देखिए ये मार्जिन है, ये आपको इस तरीके से इसका चोंच बनानी है, इस तरीके से फिर सिलाई लगानी है। आपको ऐसे सिलाई कभी नहीं लगानी वरना सूट में खिंचाव आता है यहाँ से, फिर फिटिंग ख़राब हो जाती है इस तरीके से। अभी जैसे मैंने इधर से फोल्ड किया ऐसे ही मैं उस तरफ से कर लूँगा। अभी मैं आपको बताऊँ इसके चाक कैसे फोल्ड करना है। ये देखें, आपको यहाँ पे कच्ची सिलाई लगानी है, इसको ऐसे कम से कम फोल्ड करते जाना है इस तरीके से। ये फिर ऐसे कर लेना। ये देखें ऊपर से सिलाई आपको नज़र आ रही है यहाँ से, इसको ऐसे करना है और इसके बराबर ऐसे फोल्ड करना है, सिलाई लगानी है। जैसे मैंने इस तरफ किया है सेम उस तरफ भी ऐसे करना है। दोस्तों देखिए मैं आपको एक बार Kurti सीधी करके दिखा देता हूँ कि मैंने कितना इसे लूज किया है।
ये देखिए, एक तरफ से दिखाता हूँ इस तरीके से आपको। ये देखिए दोस्तों, आपको अलग ही नज़र आ रहा होगा इसमें जो मैंने सिलाइयाँ खोली है, क्योंकि मैंने इसे प्रेस नहीं किया है अभी। ये देखिए, आपको पहले की जो सिलाई के वो नज़र आ रहे होंगे सुई वाले निशान। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से, और इस तरफ से भी। अभी कुछ नहीं, इसे प्रेस कर लेंगे। प्रेस करने के बाद ये पहनने लायक हो जाएगा। तो दोस्तों आज की video में सिर्फ इतना ही था कि Kurti को लूज कैसे करते हैं। अगर आपको video हमारा पसंद आया हो तो आप हमारी video को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि लेडीज़ सिलाई से संबंधित मैं मेरे चैनल पर डालता रहता हूँ। अब मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए thank you so much.